बाहु बली के डारेक्टर ने दिया धोका नराज हुई ये अक्ट्रेस जी हाँ आपने सही सुना है हम बात कर रहे हैं बाहु बली की अक्ट्रेस तमना भाट्या की जो बाहु बली के डारेक्टर एसे स्राज मौली से काफी नराज है अब आप सोच रहे होंगे आखिर क्या है इसके पीछे का रिजन तो चली आपको बता देते हैं दरसल तमना भाट्या को पूरी उमीद थी कि बाहु बली की तरह बाहु बली टू में भी उन्हें जादा रोल दिया जाएगा लेकिन ऐसा हुआ नहीं बाहु बली टू के लिए तमना ने काफी महनत की थी तमना भाट्या ने ना सिर्फ तलवार चलाना सीखा बलकी घुर सवारी तक सीखी थी लेकिन तमना के पैरो तले जमीन तब खिसक गई जब उनको पता चला कि पूरी फिल्म में उनका चन्द मिंटों का रोल है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस बात से तमना को बहुत बड़ा जटका लगा है ताजुप की बात तो ये है कि फिल्म के आखरी के 20 मिनट तक भी तमना की कोई जड़क फिल्म में नहीं दिखाई दी और जितने भी सीन्ज में वो नज़र आई हैं उसमें भी उनके पास कुछ करने को नहीं था आज यूनों बाहुबली में तमना फिल्म की लीड किरदार में थी और उनकी आक्टिंग को लोगों ने काफी पसंद भी किया था लेकिन बाहुबली 2 में तमना फिल्म का हिस्सा होते हुए भी फिल्म का हिस्सा नहीं लगी इतना ही नहीं सोर्सिस के मताबिक S.S. राज मॉली और तमना भाटिया के बीच अन्बन की खबरे भी आ रही है वेल्म तमना का कम रोल रखने के पीछे क्या वज़ा है ये तो S.S. राज मॉली ही जाने NMF News की रिपोर्ट